नीयत अच्छी हो और मेहनत सच्ची हो तो कामयाबी जरूर मिलती है। नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। My dear friends, अगर आप competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं लेके आया हूं आपके लिए एक ऐसा ट्रेंडिंग टॉपिक जो कि आने वाले एग्जाम है, competitive exam है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आपको आपके competitive exam में देखने को मिलेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। सबसे पहले अगर बात करें NATO की, तो NATO की जो फुल फॉर्म है वो है North Atlantic Treaty Organization. North Atlantic Treaty Organization. अब NATO है क्या? NATO यानी North Atlantic Treaty Organization. NATO दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य संगठन है। जो NATO है वो क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य संगठन है, जिसे 1949 में बनाया गया था, जो राजनीतिक और सैनिक संसाधन के माध्यम से अपने सदस्य देशों को दूसरे देशों से सुरक्षा की गारंटी देता है। जी हाँ, जो राजनीतिक और सैनिक संसाधन जो हैं उनके माध्यम से जो उसके सदस्य देश हैं उनके सुरक्षा की गारंटी देता है। यह यूरोप और उत्तरी अमेरिका देशों का एक सैन्य और राजनीतिक गठबंधन है। NATO की स्थापना की अगर बात करें तो आपने डेट बहुत ज़रूरी है, डेट याद रखनी है, ध्यान से देखिए। डेट है 4 अप्रैल 1949 को जो NATO है वो एस्टेब्लिश किया गया था। जो इसका हेडक्वार्टर है ये भी इंपॉर्टेंट है, बेल्जियम के ब्रसेल्स में है। और NATO की अगर स्थापना के समय की अगर बात करें तो अमेरिका समेत 12 देश इसके सदस्य थे। जब NATO की स्थापना हुई थी तो अमेरिका के साथ साथ 12 ऐसी कंट्री थी जो NATO के कंट्री में इन्वॉल्व थी। जाने कितने देश हैं सदस्य, अभी NATO में कितने देश हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर बात करें 28 यूरोपीय देश और 2 उत्तरी अमेरिकी देशों के बीच इसे बनाया गया है। द्वितीय विश्व युद्ध जो हमारा सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था उसके ठीक बाद सोवियत संघ से निपटने के लिए, सोवियत संघ से निपटने के लिए साल 1949 में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन NATO का गठन हुआ था। और अब अगर इसके महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करें जो वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सबसे पहले ध्यान से देखिए जो क्वेश्चन है कि NATO की स्थापना कब हुई, ये मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसका आपने ध्यान रखना है 4 अप्रैल 1949, 4 अप्रैल 1949। तो ये जो डेट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। NATO का हेडक्वार्टर जो हमने ऑलरेडी discuss करा कहाँ है, बेल्जियम के ब्रसेल्स में, बेल्जियम के ब्रसेल्स में। तो ये वो रिपीटेड क्वेश्चन है जो मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं। NATO की स्थापना के समय कितने देश इसके सदस्य थे? 12 इसके सदस्य थे अमेरिका के साथ। वर्तमान में कितने देश इसके सदस्य हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 28 यूरोपीय देश और 2 उत्तरी अमेरिकी देश इसमें शामिल हैं। NATO का उद्देश्य क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, राजनीतिक और सैनिक संसाधन के माध्यम से अपने दे, सदस्य देशों को दूसरे देशों से सुरक्षा करना।
NATO की स्थापना क्यों हुई थी? तो NATO की स्थापना जैसे हमने टॉपिक में भी discuss करा कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके ठीक बाद सोवियत संघ से निपटने के लिए NATO की स्थापना हुई थी। NATO का संक्षिप्त नाम क्या है, फुल फॉर्म क्या है? North Atlantic treaty organisation, उत्तर अंटार्कटिक संधि संगठन। NATO के मुख्य चार अंग क्या हैं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Secretary general, nuclear planning group और मिलिट्री कमेटी और उसके साथ साथ सबऑर्डिनेट जो कमेटी है, ये चार इसके मुख्य अंग हैं। NATO से सबसे बाद में जुड़ने वाला देश कौन सा है? तो NATO से जो सबसे लास्ट में जो देश जुड़ा है वो 2020 में जुड़ा जुड़ा है नॉर्थ मैकेडोनिया। NATO में वैश्विक भागीदार किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इराक आपने याद रखना है कि जो इराक है उसे NATO में वैश्विक भागीदार कहा जाता है। NATO की सर्वोच्च प्राथमिकता क्या है? तो इसकी जो सर्वोच्च प्राथमिकता है वो है समुद्री सुरक्षा। NATO के प्रमुख राजनीतिक निर्णय लेने वाली संस्था कौन है? तो ये है हमारी एनएसी, जिसकी फुल फॉर्म है उत्तरी अटलांटिक परिषद। कार्यक्रम का उपयोग चीन से आपातकालीन चिकित्सा उपकरण लाने में किया है। तो रणनीतिक वायु परिवहन के लिए अंतर्राष्ट्रीय समाधान कार्यक्रम, ये इसका जो आंसर है वो बिल्कुल सही है। सेलिस का सेलिस जो है को कौन नियंत्रित करता है? तो इसको नियंत्रित करता है एनएसपीए, जिसकी फुल फॉर्म है NATO सपोर्ट प्रोक्योरमेंट एजेंसी। ये आपने ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो सेलिस है उसको कौन नियंत्रित करता है? NSPA, NATO support procurement agency. Next है, NATO ने यौन शोषण को रोकने के लिए कौन सी योजना बनाई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि NATO ने जो यौन शोषण है उसको रोकने के लिए जो योजना बनाई है वो है women peace and security policy and action plan. NATO किस सिद्धांत पर काम करता है? सामूहिक रक्षा के ऊपर। NATO के वर्तमान महासचिव कौन है? Jens Stoltenberg. Stoltenberg, James Jens Stoltenberg. NATO ने अल्बानिया में किस संयुक्त सैन्य अभ्यास को शुरू किया है? तो डिफेंडर यूरोप 21 को NATO ने अल्बानिया में जो अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है, उसको शुरू किया है। NATO नेताओं ने किस देश को एक निरंतर सुरक्षा चुनौती घोषित किया है? तो इसका आंसर है चीन। तो जो NATO है, डिफेंडर 21 वॉर गेम है, सैन्य अभ्यास किस देश के, किस देश में कर रहा है?
तो ये कर रहा है हमारे जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जो NATO का डिफेंडर 21 वार का जो गेम्स था, सैन्य अभ्यास था, वो किया गया। तो इस तरीके से ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस थी, इंपॉर्टेंट वन लाइनर थे जो कि NATO से रिलेटेड हैं और सारे के सारे क्वेश्चंस जो वन लाइनर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो ये पीडीएफ है ये आपको मेरे टेलीग्राम का जो चैनल है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। ये आने वाले जितने भी आपके competitive exams हैं उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और आने वाले टाइम में भी हमारी कोशिश यही रहेगी कि आने वाले टाइम में एक अच्छा कंटेंट आपके लिए लेके आया जाए, एक अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आया जाए ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। तो जो भी मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है चैनल को जो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह की वीडियोस और नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। सो लास्ट में thank you, thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।